दोस्तों, Pradeep Giri Academy इस चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं एक ऐसा वीडियो लेकर आया हूँ कि जो बच्चे लगातार कमेंट कर रहे थे, उस वीडियो का आंसर देने आया हूँ। यहाँ पे बच्चे कमेंट कर रहे थे कि सर मेरा INSEM जो है वो INSEM जैसे कि पुणे में INSEM होता है, मुंबई में UNIT TEST होता है, वैसे अलग अलग यूनिवर्सिटीज़ में अलग अलग चीज़ें होती है। तो बोलते कि अगर मेरा INSEM सर ख़राब हो गया या मैं FAIL हो गया हूँ तो क्या सर मैं उस सब्जेक्ट का फिर से पेपर दे सकता हूँ या फिर से मैं उसे मतलब उस INSEM को मैं फिर से दे सकता हूँ? तो दोस्तों मैं यहाँ पे आपको क्लियर कर दूँ, यहाँ पे कुछ चीज़ें मैं यहाँ पे क्लियर कर दूँ कि अगर आपका INSEM है, जैसे INSEM का लॉजिक क्या होता है कि INSEM में कोई भी पासिंग क्राइटेरिया नहीं होता। मैं UNIT TEST की बात करूंगा, ध्यान से समझना, INSEM में कोई पासिंग क्राइटेरिया नहीं होता है। बट अगर आपका INSEM खराब गया तो आपके ऊपर बहुत बड़ा बर्डन है, क्योंकि अगर आपका जो दूसरा पेपर होने वाला है एंड सेम वो 70 मार्क्स का होगा। अगर समझो यहाँ पे अगर आपको 2 मार्क्स मिला है तो यहाँ पे आपको 70 आउट ऑफ 38 स्कोर करना पड़ेगा, क्योंकि 40 क्राइटेरिया तक पहुँचना पड़ेगा। आपने यहाँ पे एक गलती की है, यहाँ पे आपको दो ही मॉड्यूल था, कम से कम 12 मार्क्स स्कोर कर लेना चाहिए था। बट अगर नहीं हुआ तो अभी से लग जाओ, मैंने प्लानिंग भी दे दिया है, प्लानिंग का या तो वीडियो आ जाएगा, आ भी गया है, शायद सुबह ही वीडियो आया है, तो उस प्लानिंग को फॉलो करो। और यहाँ पे आप 38 का क्राइटेरिया, 38 मार्क्स स्कोर करना है, मतलब आपको एटलीस्ट 50 मार्क्स तक पेपर लिखना पड़ेगा सही, 70 मार्क्स पूरा अटेम्प्ट करना पड़ेगा, तो आप वहां तक पहुंचोगे। Then इसके बाद अगर आपका UNIT TEST वालों की मैं बात करूं, UNIT TEST वालों का फंडा कैसा रहता है कि दो UNIT TEST होते हैं, एक फर्स्ट एंड सेकेंड, जैसे मुंबई में है, और first and second UNIT TEST है, तो ये दोनों, दोनों के दोनों UNIT TEST में आपको क्या करना है कि अगर समझो इसमें अगर आप FAIL हो गए तो यहाँ पे आपके पास ऑप्शन रहता है कि यहाँ पे अगर आपने स्कोरिंग किया तो दोनों मिला के दोनों का कंबाइंड मार्क्स जाता है यहाँ पे, तो दोनों मिला के आप पास हो सकते हो। जैसे अगर समझो आपका 20-20 मार्क्स का हो रहा है, तो अगर इसमें आप FAIL हो गए तो यहाँ पे आपको 16 लाना कंपलसरी है। किसी भी हालत में अभी से मेहनत करो, 16 तक पहुंचो, जिससे आप पास हो जाओगे। अगर यहाँ पे आप UNIT TEST में अगर आप FAIL हो गए तो आपको लास्ट में एक इंटरनल केटी भी मिल जाएगा, तो आप ओवरऑल FAIL माने जाओगे। तो याद रखना कि UNIT TEST इसलिए बहुत ज़रूरी है। हाँ, INSEM वाले को फिर से EXAM देने के लिए नहीं मिलने वाला है। EXAM देने के लिए आपको डायरेक्ट एंड सेम का मिलेगा, वहाँ पे आप अपने आप को आगे रख सकते हो, वहाँ पे आप पास हो सकते हो। पर UNIT TEST वाले को फिर से UNIT TEST मिल सकता है। अब INSEM वाला अगर मुझे बोलेगा सर मुझे INSEM फिर से मिलेगा, नहीं। हाँ, अगर आपके सब्जेक्ट्स FAIL हो गए, अगर सपोज, वैसे तो कोई होना नहीं चाहिए, हम चाहते हैं, पर देखो हमें रास्ते की कठिनाइयाँ भी पता होनी चाहिए कि कहाँ पे क्या हो सकता है। तो अगर यहाँ पे अगर आप स्कोर नहीं कर पा रहे तो INSEM आपको इसके बाद भी नहीं मिलेगा, INSEM आपका यही मार्क्स जाएगा। फिर से आपको जब आप थर्ड सेमेस्टर में जाओगे तो फिर से आप INSEM दे के अपने मार्क्स को बढ़ा सकते हो। पर यहाँ पे UNIT TEST वालों को बहुत सही रहता है कि अगर यहाँ पे अगर आपको कम है तो दूसरे UNIT TEST में आप स्कोर करके अपने आप को पास कर सकते हो। एंड then फिर आपको अपने जो भी आपका यूनिवर्सिटी का 80 मार्क्स का जो पेपर है, यहाँ पे आपका 80 मार्क्स का पेपर रहेगा, उसमें से आपको 32 स्कोर करना रहेगा, 40% मार्क्स।
तो मैंने दोनों यूनिवर्सिटी को अलग अलग तरीके से अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया है। उम्मीद करता हूँ कि सब चीज़ें तुम्हें सिस्टमेटिक समझ में आई है। प्लीज़ भाई पढ़ना स्टार्ट कर दो, सुबह सुबह मैंने प्लानिंग दे दिया है और मुझे उम्मीद है कि आप सिस्टमेटिक चीज़ों को कवर करोगे। तो वीडियो को देखने के लिए दोस्तों दिल से thanks. जो नहीं आ रहा है यार डिमांड करो, हम बना रहे हैं और इतनी सारी चीज़ें आपके लिए करके दी है। वीडियो को देखने के लिए दिल से thanks, thank you so much दोस्तों। जय हिंद दोस्तों।